Hello everyone, welcome back to my channel Shahami kitchen. आज मैं आपके लिए chicken pulao की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही आसान और सिंपल रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो को पूरा देखिए प्लीज़, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँचे। चलिए देख लेते हैं हमें chicken pulao बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। मैंने यहाँ बासमती चावल लिया है, ये दो ग्लास चावल है, half K G chicken, two medium size की प्याज ने स्लाइस कर ली है, एक कप दही, थ्री टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टेबल स्पून सूखी धनिया भरकर है मैंने लिया है, वन टेबल स्पून भरकर सौंफ चाहिए होगी हमें, हरी मिर्च सात से आठ हरी मिर्च है, केवड़ा एसेंस, एक नींबू का रस, नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। खड़े मसाले में हमें चाहिए होगा वन टेबल स्पून ज़ीरा, दो दालचीनी के टुकड़े छोटे, तीन लौंग, तीन हरी इलायची, तीन बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता मैंने इसे तोड़ लिया है, एक स्टार फूल यानी कि बादियान का फूल, कुछ काली मिरी के दाने। जो खड़े मसाले आपके पास अवेलेबल हो ठीक है, वरना कोई कोई ना हो उसमें स्किप कर दें। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं pulao. मैंने यहाँ पहले से ही पैन में ऑयल डाल दिया है, एक कप ऑयल है, इसे गर्म होने देंगे। मैंने इसे गर्म होने दिया। अब इसमें खड़े मसाले ऐड कर दूंगी। अब इसे कुछ सेकंड हम फ्राई करेंगे। अब इसमें मैं प्याज ऐड कर दूंगी। अब प्याज को हम गोल्डन फ्राई होने तक भूनेंगे, गोल्डन फ्राई करेंगे इसे हम इसी तरह चलाते हुए। देखिए हमारा प्याज गोल्डन फ्राई हो चुका है। अब इसमें चिकन ऐड कर दूंगी वॉश किया हुआ। अब चिकन को और प्याज के साथ हम अच्छे से भूनेंगे। देखिए हमने अच्छे से इसे चार से पाँच मिनट हाई फ्लेम पर इसी तरह भूना है। हमारा चिकन अच्छे से भून चुका है। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूंगी। अब इसे भी हम हाई फ्लेम पर इसी तरह चलाते हुए अदरक लहसुन को भी भूनेंगे तीन से चार मिनट। देखिए हमने इसे भी अच्छे से तीन से चार मिनट भूना है। अब अब मैंने इसे सौंफ और सूखी धनिया जो ली थी इसे मोटा मोटा मिक्सर में घुमा लिया, इसे चला लिया है, इसे पाउडर नहीं बनाया था। अब वन टेबल स्पून मैं नमक ऐड करूंगी। अब सब चीज़ों को अच्छे से डालकर हम हम भूनने रख देंगे ढककर इसे लो फ्लेम पर। चार से पाँच मिनट के बाद हम एक बार चेक कर लेंगे। हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें मैं दही ऐड करूंगी, फेंटा हुआ दही को हम अच्छे से फेंट लेंगे। अब दही वाले बाउल में मैं पानी ले लूँगी थोड़ा सा।
हरी मिर्च ली है मैंने, इसे बीच से कट किया इस तरह से। मैंने सारी मिर्च को इसी तरह कट की है, आप चाहे जिस तरह से भी कट कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दही की भी स्मेल ख़त्म होने तक इसे ढककर हम लो फ्लेम पर भुनने देंगे चार से पाँच मिनट। इसे भी देखिए हमारा चार से पाँच मिनट हो चुका है, हमने भून लिया था। अब इसमें मैं वॉश किया हुआ चावल ऐड कर दूंगी। मैंने चावल को वॉश करके पाँच मिनट ही तकरीबन भिगाया था इसे। आप ज़्यादा टाइम के लिए भी भिगो सकते हैं। मैंने चार से पाँच ही मिनट भिगाया था। अब इसमें मैं दो ग्लास पानी ऐड कर दूंगी। आप कौन सा चावल इस्तेमाल कर रहे हैं, आप पानी अपने हिसाब से डालिएगा। आप जब भी पुलाव बनाएं तब आप इसी तरह बनाएं, इंशाअल्लाह आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अब मैं इसमें टू टेबल स्पून नमक ऐड कर दूंगी। हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डालेंगे। गरम मसाला पाउडर डालूंगी वन टेबल स्पून। मैंने आपको स्टार्टिंग में गरम मसाला पाउडर दिखाना भूल गई थी। अगर आप गरम मसाला पाउडर डालना चाहें तो डालें, वरना स्किप कर सकते हैं इसे। एक नींबू का रस, देखिए मैंने बीज निकाल लिया था, अब वो मैं ऐड कर रही हूँ। अब इसमें मैं फ्यू ड्रॉप केवड़ा एसेंस ऐड करूँगी। अब इसे अच्छे से चला लेंगे। एसेंस डालने के बाद बॉयल आने देंगे हमारे पुलाव में। देखिए हमारे पुलाव में बॉयल आ चुका है। अब इसे हल्के हाथ से हम चला लेंगे, हमें इसे बार बार नहीं चलाना है। अब इसे हम पुलाव का पानी सूखने देंगे। हमारे पुलाव का पानी सूख चुका है। अब एक तवा ले लेंगे इसे दम लगाने के लिए, तवे पर रख देंगे। हाई फ्लेम पर पाँच मिनट तक रखेंगे। पाँच मिनट बाद दस से पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे दम देंगे। दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे हमने दम दिया है लो फ्लेम पर। पहले हाई फ्लेम पर रहने दिया था, पाँच मिनट के बाद हमने लो फ्लेम कर दिया पंद्रह मिनट के लिए। देखिए हमारा पुलाव बनकर तैयार है। खिले खिले से चावल बने।
अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके भी बताएं आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching.